नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने YouTube channel mithun infotech में। इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए भारतीय इतिहास एवं संस्कृति से संबंधित महत्वपूर्ण एक सौ सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तर, जो विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में प्रायः पूछे जाते हैं। इस एक सौ सामान्य ज्ञान के प्रश्नों में से दस प्रश्न आपके लिए है, जिसका जवाब आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, वेद शब्द से आप क्या समझते हैं? आंसर, पवित्र ज्ञान। क्वेश्चन नंबर टू, ऐतरेय ब्राह्मण किस वेद का है? आंसर, ऋग्वेद का। क्वेश्चन नंबर थ्री, गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक ने करवाया था? आंसर, चंद्रगुप्त मौर्य ने। क्वेश्चन नंबर फोर, सांची का स्तूप किस वंश के काल में बनवाया गया? आंसर, मौर्य वंश। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाथी गुफा अभिलेख में किसकी उपलब्धियों का विवरण है? आंसर, खारवेल की उपलब्धियों का। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहां के शासक कौन था? आंसर, भीम प्रथम। क्वेश्चन नंबर सेवन, नायब ए मामलिकात नामक पद का सृजन सल्तनत काल में किसने किया? आंसर, मुइज़ उद्दीन बहराम शाह ने। क्वेश्चन नंबर एट, महमूद के साथ भारत आए किस विद्वान ने भारतीय समाज पर किताबुल हिंद नामक पुस्तक लिखी? आंसर, अलबरूनी ने। क्वेश्चन नंबर नाइन, क्लाइव ने सैनिक सुधारों के लिए सेना को तीन भागों में बांटा। सेना का एक भाग मुंगेर में, दूसरा भाग बांकीपुर में नियुक्त किया गया तथा तीसरा भाग कहाँ नियुक्त किया गया? आंसर, इलाहाबाद में। क्वेश्चन नंबर टेन, पहली बार किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में विधि निर्माण के उद्देश्य से किसी भारतीय को मनोनीत किया गया? दोस्तों, ये प्रश्न आपके लिए है तथा इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से परिवर्तित करके मुंगेर कर दी थी? आंसर, मीर कासिम ने।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, श्रुति कहे जाने वाले साहित्य की श्रेणी में किस प्रकार के ग्रंथ हैं? आंसर आरण्यक और उपनिषद। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आर्यों के स्थानांतरण के पुरातात्विक साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आंसर दक्षिणी साइबेरिया में स्थित इंडोनोवा सभ्यता। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सप्त सिंधु में शामिल सात नदियों के नाम लिखे। आंसर सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलुज, सरस्वती। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, उत्तर वैदिक काल में आर्य किस क्षेत्र के लोगों के संपर्क में आए? आंसर उत्तर प्रदेश कौशल और उत्तरी बिहार विदेह। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आजीविका पंथ की नींव किसने रखी? आंसर मखाली घोषाल ने। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, जैन धर्म के सिद्धांत में त्रिरत्न नाम के कौन से तीन तत्व हैं? आंसर उचित विश्वास, उचित ज्ञान और उचित व्यवहार। क्वेश्चन नंबर एटीन, गौतम बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन किस स्थान पर दिया था? Answer Sarnath. Question number nineteen, Buddha ने अपने सिद्धांतों के प्रचार के लिए किस भाषा का प्रयोग किया? Answer Pali. Question number twenty, किस हड़प्पा कालीन संस्थान से कांसे की नर्तकी की मूर्ति मिली थी? दोस्तों ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, हड़प्पा के लोगों के लिए तांबा प्राप्त करने का प्रमुख स्रोत कौन सा स्थान था? आंसर राजस्थान में खेतरी की खदान। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, हड़प्पा काल के लोग किस सामग्री से बने कपड़े पहनते थे? आंसर सूत, कपास, ऊन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, किस हड़प्पा कालीन स्थान से प्रसिद्ध पशुपति मुद्रा मिली है? Answer Mohenjodaro. Question number twenty four, हड़प्पाकालीन मुद्राओं पर प्रायः कौन से वृक्ष की आकृति पाई गई है? Answer peepal. Question number twenty five, Harappa की लिपि में लगभग कितनी संख्या में चिन्ह हैं? आंसर चार सौ।
क्वेश्चन नंबर 26, हड़प्पा की लिपि कैसे लिखी जाती थी? आंसर, दाएं से बाएं। क्वेश्चन नंबर 27, ताम्रपाषाण युग में औजारों के निर्माण के लिए किस सामग्री का उपयोग होता था? आंसर, पत्थर, तांबा। क्वेश्चन नंबर 28, ताम्रपाषाण युग के लोग मकान बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग करते थे? आंसर, मिट्टी। क्वेश्चन नंबर 29, खेती बाड़ी के अतिरिक्त हड़प्पा के लोगों में कौन सी आर्थिक गतिविधियों का प्रचलन था? आंसर, पशु चराना, पशुपालन। क्वेश्चन नंबर 30, किस प्रदेश में प्रागैतिहासिक काल से तालाबों द्वारा सिंचाई लोकप्रिय थी? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर 31, हड़प्पा किस नदी के किनारे पर स्थित है? आंसर, रावी नदी के। क्वेश्चन नंबर 32, प्राचीन भारत के किस ग्रंथ में शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग के बेटे की प्रेम कहानी वर्णित है? Answer, Malavikagnimitram. Question number 33, Harappa के नगरों में किले का निर्माण सामान्यतः किस दिशा में होता था? आंसर, पश्चिमी दिशा में। क्वेश्चन नंबर 34, लोथल में पाए गए प्रमुख भवन के ढांचे का नाम बताएं। आंसर, गोदीबाड़ा। क्वेश्चन नंबर 35, ईसा की पांचवी शताब्दी में भारत में आए किस विदेशी यात्री ने गुप्तकालीन भारत की स्थितियों का वर्णन किया है? आंसर, फाहियान ने। क्वेश्चन नंबर 36, मोहनजोदड़ो की खोज किसने की है? Answer, Shri R D Banerjee. Question number 37, Bharat में सबसे पहले पाए जाने वाले सिक्कों में कुछ प्रतीक बने होते थे और उन्हें क्या कहा जाता था? आंसर, आहत सिक्के। क्वेश्चन नंबर 38, उत्तर वैदिक काल में गंगा नदी के ऊपरी मैदानी क्षेत्र में कौन निवास करते थे? आंसर, आर्य लोग। क्वेश्चन नंबर 39, ईसा की पहली सदी के लगभग सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने जारी की थी? आंसर, कुषाण ने।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारतीय नेपोलियन किस राजा को कहा जाता है? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, पत्थर, धातु, पकी हुई मिट्टी आदि जैसी सख्त सतह पर खुरचकर उकेरी हुई लिखावट को क्या कहते हैं? आंसर, अभिलेख। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, कवियों ने राजाओं तथा आश्रयदाताओं की प्रशंसा ने जिन अभिलेखों की रचना की थी उन्हें क्या कहते हैं? आंसर, प्रशस्तियाँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, शिलालेख लिखवाने वालों में सबसे पहला नाम किस सम्राट का है? आंसर, मौर्य सम्राट अशोक का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, राजतरंगिणी नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ जिसकी रचना कल्हण ने की थी से कहाँ की जानकारी मिलती है? आंसर, कश्मीर के इतिहास की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, व्याकरण पर सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है? आंसर, पाणिनि रचित अष्टाध्यायी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, शुरुआत में महाकाव्य महाभारत का क्या नाम था? आंसर, जयगीत या जय संहिता। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, वैदिक लोगों के लिए पुण्य देव का क्या महत्व था? आंसर, क्योंकि वह मार्गों, चरवाहों और पशुओं का देवता था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, हड़प्पा सभ्यता का सबसे अनूठा एवं सबसे प्रसिद्ध पूरा स्थल है? Answer, Mohenjodaro. Question number forty nine, Harappa अथवा सिंधु घाटी की सभ्यताओं की मुहरें किससे बनी है? आंसर, सेलखड़ी नामक पत्थर से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, ताम्रपाषाण युग में औजारों के निर्माण के लिए किस सामग्री का उपयोग होता था? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, हरियाणा के किस स्थान से हड़प्पा कालीन मिट्टी से बनी हल के मिलने की सूचना मिली है? आंसर, हिसार जिले में बनवाली से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर किसने बनवाया था? आंसर, कृष्ण प्रथम ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, प्राचीन भारत में अस्मक महाजनपद की राजधानी थी? Answer, Potan.
क्वेश्चन नंबर 54, मौर्य काल में एग्रोनोमई अधिकारी किस क्षेत्र से संबंधित थे? आंसर राजस्व प्रबंधन। क्वेश्चन नंबर 55, किस वंश के शासकों को पुराणों में श्री पर्वतीय कहा गया है? Answer Ikshvaku. Question number 56, Nanaghat अभिलेख किस शासक के विषय में विस्तृत जानकारी प्रदान करता है? आंसर सातकर्णी प्रथम। क्वेश्चन नंबर 57, किस शैलकृत गुफा में 11 सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है? आंसर कन्हेरी में। क्वेश्चन नंबर 58, ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द संदर्भित है। आंसर गाय के लिए। क्वेश्चन नंबर 59, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। आंसर राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर 60, अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर 61, सम्राट अशोक के राजा देशों का सबसे पहले विकुटन किसने किया? आंसर जेम्स प्रिंसेप ने। क्वेश्चन नंबर 62, दक्षिण भारत में उच्च शिक्षा केंद्रों के रूप में जाना जाता था। आंसर घटिका। क्वेश्चन नंबर 63, वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिनको अकबर के जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया था? Answer Hir Vijay Suri. Question number 64, सल्तनत कालीन शासक के सिक्कों पर बगदाद के किस अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ? Answer Alauddin Masood Shah. Question number 65, वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंगल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया? Answer Kulothunga one. Question number 66, कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित था? Answer Bodh Gaya. Question number 67, Rigveda के अनुसार दशरथ युद्ध किस नदी पर हुआ था? Answer Parushni. Question number 68, Bharat के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिवृत्ति, राजनैतिक इतिहासों और वीर गाथाओं को कंठस्थ करना किसका व्यवसाय था? आंसर मगधों का। क्वेश्चन नंबर 69, किस राजा के निधन पर कवि ने आधा धारा निराधारा निरम्बना सरस्वती किस प्रकार की कविताओं से शोक प्रकट किया? Answer Bhoj Parmar.
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, दक्षिण भारत में उच्च शिक्षा केंद्रों को किस रूप में जाना जाता था? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, भगवान मनुष्य के गुणों को जानता है और उसकी जाति की जांच नहीं करता है। अगले विश्व में कोई जाति नहीं है, यह किसकी शिक्षा थी? Answer Guru Nanak. Question number seventy two, सम्राट अशोक के राजा देशों का सबसे पहले विकुटन किसने किया? आंसर जेम्स प्रिंसेप ने। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, प्राचीन भारत के किस पुस्तक में शुंग वंश के संस्थापक के बेटे की प्रेम कहानी है? Answer Malavikagnimitram. Question number seventy four, Ashoka के ब्राह्मी शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? आंसर जेम्स प्रिंसेप ने। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है, यह विचार थे? आंसर गौतम बुद्ध का। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, अष्टांग संग्रह की रचना किसने की? आंसर अष्टांग संग्रह की रचना वाग्भट ने की थी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, गौतम बुद्ध के गृह त्याग को कौन सा चिन्ह बताता है? आंसर गौतम बुद्ध के गृह त्याग को घोड़ा बताता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, बौद्ध धर्म का महायान और हीनयान में विभाजन किस संगीति में हुआ था? आंसर चतुर्थ बौद्ध संगीति में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, दक्षिण भारत में कुछ व्यक्तियों को उनके मिट्टी के बर्तनों, हथियारों और अन्य निजी वस्तुओं के साथ बड़े बड़े भारी पत्थरों के नीचे दफनाया जाता था। इन कब्रों को क्या कहा जाता है? आंसर महापाषाण, मेगालिथ। क्वेश्चन नंबर एट्टी, चट्टानों पर चित्रकारी अथवा भित्ति चित्र किस काल की भिन्न भिन्न विशिष्ट कला थी? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर एट्टी वन, इल्तुतमिश किसका गुलाम था? आंसर कुतुबुद्दीन ऐबक का। क्वेश्चन नंबर एट्टी टू, दक्षिण में बहमनी राज की स्थापना किसने की? Answer Bahman Shah. Question number eighty three, Kabir किसके शिष्य थे? आंसर रामानंद के। क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर, शिवजी ने किस किले का निर्माण कराया? Answer Raigarh. Question number eighty five, Bharat में पुर्तगाली शासन की स्थापना किसने की? आंसर अल्फांडो डी अल्बुकर्क ने।
क्वेश्चन नंबर 86, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारियों द्वारा किस तिथि को दिल्ली पर कब्जा किया गया? आंसर 12 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 87, सती प्रथा का अभिलेखीय साक्ष्य कहाँ से मिलता है? आंसर 510 ईस्वी के भानुगुप्त के एरन अभिलेख से। क्वेश्चन नंबर 88, राजतरंगिणी के अनुसार निर्वाचन द्वारा सिंहासन प्राप्त करने वाला राजा कौन था? Answer Gopal. Question number 89, Shivaji के काल में परराष्ट्र मामलों के अधिकारी मंत्री की संज्ञा थी? Answer Sumant. Question number 90, Jahangir ने फारस के राजा शाह अब्बास प्रथम का चित्र बनाने के लिए किसे फारस भेजा था? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। क्वेश्चन नंबर 91, इलाही मुहम्मदी नामक रहस्यवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किस सूफी संत ने किया था? आंसर ख्वाजा मेरे दर्द ने। क्वेश्चन नंबर 92, ऐसे समय जब कोई व्यक्ति भूमि प्राप्त करता है तो वह उन उसमें से अधिकाधिक निचोड़ता है और गरीब मजदूर उसे छोड़कर अन्यत्र पलायन कर जाते हैं, यह कथन किसका है? आंसर बर्नियर का। क्वेश्चन नंबर 93, वह कौन हिंदू चित्रकार था जो जहांगीर द्वारा ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छाया चित्र बनाने के लिए भेजा गया था? Answer Bishan Das. Question number 94, Ellora की गुफाओं में ब्राह्मण, बौद्ध तथा जैन मंदिरों, विहारों तथा चैत्यों का निर्माण किस वंश के शासनकाल में हुआ? आंसर राष्ट्रकूट वंश। क्वेश्चन नंबर 95, सीमांत क्षेत्र के उस उग्र निवासी जिन्होंने महमूद गजनवी तथा मोहम्मद गौरी दोनों के लिए समस्या पैदा की, क्या कहलाते थे? Answer Khokhar. Question number 96, Bahmani राज्य में सदर ए जहां किस विभाग का मुखिया होता था? आंसर धार्मिक तथा न्यायिक मामले। क्वेश्चन नंबर 97, बलबन द्वारा अपनाई गई शासकीय नीति कहलाती थी? रक्त और लौह नीति की नीति। क्वेश्चन नंबर 98, वासुदेव कृष्ण ने भगवत गीता में अपनी सभी शिक्षा देते समय किसको संबोधित किया है? Answer Arjun. Question number 99, Maratha काल में चौथ से क्या आश्रय है? आंसर दूसरे राज्यों से लिया जाने वाला एक कर। क्वेश्चन नंबर 100, पुस्तक प्राकृतिक इतिहास किसके द्वारा लिखित थी? आंसर यह प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें।
दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।